नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ Astrologer और वास्तु कंसल्टेंट Ridhi Bahl. विक्रम संवत 2078 की आप सभी को शुभकामनाएं। जिस तरह का अभी माहौल है और हम सब ये जानने के लिए उत्सुक भी हैं और मेरे पास बहुत सी क्वेरीज आ भी रही हैं पूछने के लिए कि Corona के केसेस बहुत बढ़ रहे हैं, आगे अब क्या होगा। सो देखिए, इक्कीस दिसंबर 2020 को गुरु और शनि, जुपिटर और सैटर्न दोनों के दोनों जो है एक ही राशि में, एक ही साइन में आए थे और इन दोनों में काफ़ी क्लोज डिग्री कंजंक्शन था, एक ही डिग्री पे थे ये दोनों। ये जो है मैंने अपने पिछले कई वीडियोस में जब मैंने प्रेडिक्शन करी है तब ये पॉइंट को बार-बार यूज़ किया है। ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लैनेटरी कंजंक्शन है। सैटर्न और जुपिटर बहुत बड़े प्लैनेट्स हैं, इनका जो ग्रेविटेशनल पुल है वो भी बहुत ज़्यादा है, इनका इम्पैक्ट भी जो है वो बहुत लार्ज स्केल पे होता है और काफ़ी टाइम तक होता है। मैंने अपने पिछले एक वीडियो में बताया भी था कि जब जब जुपिटर और सैटर्न एक साथ आए हैं, जो कि हर 20 साल में ये कॉम्बिनेशन रिपीट होता है, तब तब क्या-क्या हुआ है। जैसे जब पिछली बार ये साथ आए थे तब 9/11 का इंसिडेंट अमेरिका ने को फेस करना पड़ा था, गुजरात में अर्थक्वेक आया था, उससे पहले एड्स की जो प्रॉब्लम पहली बारी सरफेस में आई थी वो इसी दौरान आई थी जब जुपिटर और सैटर्न एक साथ आए थे। 62 का जब वॉर हुआ था तब भी जुपिटर सैटर्न एक साथ थे। इनफैक्ट जब यूएसएसआर का जब डिसइंटीग्रेशन हुआ था तब जुपिटर और सैटर्न एक दूसरे के आमने सामने थे। ऐसे बहुत से इंसिडेंट्स हैं। तो जब भी जुपिटर और सैटर्न एक साथ आते हैं तब मास लेवल पे, बहुत बड़े लेवल पे जो है एक्टिविटीज़ होती हैं जिसका इम्पैक्ट जो है वो पूरी दुनिया को फेस करना पड़ता है। सो अब यही हुआ जुपिटर और सैटर्न के 21 दिसंबर को एक साथ आने के बाद जो गतिविधियां, जो घटनाएं घटेंगी वो पूरे विश्व में, पूरी दुनिया को फेस करनी पड़ेगी। एक ये भी देखा गया है कि जब जब जुपिटर और सैटर्न एक साथ आए हैं तब तब जो भी अमेरिका के राष्ट्रपति बने हैं वो अपना टर्म, अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए हैं। इस पे मैं एक सेपरेट वीडियो बना के आपसे डिटेल में इस चीज़ को डिस्कस करूंगी, talking about the corona situation. दूसरा, मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि 28 मार्च को जो है राहु और मार्स जो है वो दोनों रोहिणी नक्षत्र में थे, एक ही डिग्री पे थे। अब रोहिणी नक्षत्र में जो ये दोनों थे, ये इंडिया की कुंडली में अगर आप देखेंगे तो भारत के लग्न में थे, और जब जब ऐसा कॉम्बिनेशन हुआ है इंडिया के साथ तब कोई ना कोई वॉर या वॉर लाइक सिचुएशन इंडिया को फेस करनी पड़ी है। अब फ्रेंड्स, जो ये Corona की सिचुएशन हुई है ये किसी वॉर से कम नहीं है।
जिसमें पूरा देश सफ़र कर रहा है, एक बड़ी अनसर्टेनिटी हो रही है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी भी हो रही है। तो ये तो मैंने आपको रीजंस बताए कि क्या पीछे हुआ। इनफैक्ट फरवरी टेंथ फरवरी को छह ग्रह जो है वो एक साथ थे। ये सारे जो कॉम्बिनेशन जो टाइम टाइम पे बने, इसका रिजल्ट जो है हमें over the period of time अभी देखने को मिलेगा। तो ये तो पिछले पीछे जो हुआ, अब आगे क्या? चौदह अप्रैल को मंगल जो है वो मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। सत्रह अप्रैल को बुध जो है वो मेष राशि में आएंगे। तो मिथु मंगल में और बुध में, मार्स एंड मर्करी में जो है एक्सचेंज होगा, दोनों एक दूसरे की राशि में एंटर करेंगे। एक तो ये कॉम्बिनेशन है। दूसरा ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को, पच्चीस तारीख को जो है मंगल वो आर्द्रा नक्षत्र यानी कि राहु के नक्षत्र में आएंगे। तो फिर से देखिए राहु और मार्स का जो है कनेक्शन बन रहा है। दूसरी चीज, मंगल जो है वो शनि को भी एस्पेक्ट कर रहे हैं। सो ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है, और मंगल जो है वो चार जून तक जो है वो आ, मिथुन राशि में यानी कि जेमिनी साइन में जो है वो रहेंगे। तो ये जो ओवरऑल जो कॉम्बिनेशन जो कनेक्शन बन रहा है ये कोई बहुत अच्छी सिचुएशन को नहीं बता रहा है। तो टिल फोर्थ ऑफ जून जो है आप जो है केसेस में जो है बढ़ोतरी का सुनेंगे। तो अभी आगे आने वाला मंथ अप्रैल के जो बाकी दिन बचे हैं और जो मई का महीना है उसमें जो है हम सबको अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। उसके बाद आगे साल में जुपिटर रेट्रोग्रेड होंगे, सैटर्न रेट्रोग्रेड होंगे, तब की क्या स्थिति होगी उस पर अभी मैं स्टडी कर रही हूँ। जैसे ही मैं उसके उसकी स्टडी फिनिश करूँगी मैं आपके साथ ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊँगी, आपके साथ शेयर करूँगी कि उसके बाद क्या होगा। पर अभी till June, fourth of June at least, हम सबको जो है अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। देखिए बहुत से लोग ये पूछते हैं कि आखिर हम कब इससे छुटकारा पाएंगे, कब कोरोना पूरी तरह से जाएगा। देखिए कोई भी वायरस है वो कैसे फैलता है, it is transmitted through we humans. हम लोग ही जिम्मेदार हैं और हम लोग ही अगर चाहें तो इसको कंट्रोल में ला सकते हैं। तो देखिए हम सबको पता भी है कि क्या करना है और क्या नहीं करना है, तो प्रिकॉशंस लेना हमारे हाथ में है। तो अगर हम कोशिश करेंगे तो हम पूरी तरह से इसको हटाने में भी कामयाब होंगे, पर कोशिश हमें ही करनी है। So friends, please take care of yourself, please stay safe.